Hello officers, क्या हाल चाल है आप सभी के? I hope कि आप सभी बढ़िया हो गए और आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। गाइज uh, अभी हमने लास्ट कुछ वीडियोस में fundamental rights एंड डीपीएसपी और रिट्स के बारे में मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं। तो जो भी पढ़ना चाहते हैं और जो भी अपनी History एंड Geography को प्रिपेयर करना चाहते हैं तो वो इस चैनल को subscribe कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको ना बेस्ट क्वालिटी कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। हालांकि मैं जानता हूं कि सभी बच्चों ने ऑनलाइन जो पेड प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनको बाई कर रखा होगा, लेकिन काफ़ी ऐसे बच्चे होते हैं जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो मैं चाहता हूं एटलीस्ट आप उन बच्चों के साथ इस प्लेटफॉर्म को ज़रूर शेयर करें, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आप लोगों के साथ Fundamental Duties के बारे में। ये वर्ड से आप बहुत अच्छे से अवेयर हो गए। Fundamental Duties मतलब कुछ ऐसी ड्यूटीज़ हैं एक आम आदमी की, इस देश के नागरिक की, जो उसको निभानी चाहिए खुद की मर्जी से, मतलब बजाय कोई आपको प्रेशर दे, बजाय आपको कोई पनिश करे। अगर आप मतलब कोई ऐसा है कि कई बार होता है ना कि हमें पढ़ना चाहिए, ये हमारी ड्यूटी बनती है, अगर माँ बाप मुझे पढ़ा रहे हैं तो मुझे पढ़ना चाहिए, लेकिन हम इस चीज़ का वेट ना करें कि वो हमें पढ़ने के लिए बोलें। मतलब हो, हो सकता है कई बार क्या होता है, हम ब्रेक लेते हैं चीज़ों के साथ, हो सकता है हम रेस्ट करते हैं, हो सकता है हम चीज़ें थोड़ा सा टाइम पीरियड कभी ख़राब हो जाता है, लेकिन हम पढ़ना स्टॉप करते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि कोई बात नहीं, अगर आप ब्रेक ले लो, लेकिन आपको पढ़ते, अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, अगर आपकी फैमिली आपको पढ़ा रही है तो आपको पढ़ते रहना चाहिए, मतलब किसी के फोर्स करने से नहीं चीज़ें होनी चाहिए। तो उसी तरह से ये हमारी कुछ ड्यूटीज़ हैं जो कि हमें निभानी चाहिए हमारे एक देश के अच्छे नागरिक होने के लिए, कि हम मतलब हमारा देश बहुत अच्छा है, हमारे, हम इस देश के बहुत अच्छे नागरिक हैं, हमें हमारे पेरेंट्स के द्वारा हमें बहुत अच्छे संस्कार दिए गए हैं, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं। देखो काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमें हमारे पेरेंट्स भी देते हैं और वो मदद करते हैं हमारे इस देश के अच्छे नागरिक बनने में। तो ये कुछ ऐसी ड्यूटीज़ होती हैं जिनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। और मैं चाहता, देखो अब ये Fundamental Duties के पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है, और वो कहानी क्या है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, और कौन-कौन सी ड्यूटीज़ हैं जो कि बताई गई हैं constitution के द्वारा कि भाई इन चीज़ों को आप फॉलो करो तो ये देश डेवलप होगा, ये देश एक अच्छी ग्रोथ की तरफ मूव ऑन करेगा, ठीक है। तो बातें बहुत ज़्यादा हो गई, अब अपन आर्टिकल शुरू, इस Fundamental Duties को शुरू करते हैं। और ये जो Fundamental Duties हैं ये पार्ट फोर ए में आती हैं, पार्ट थर्ड में अपनी fundamental rights आते हैं, ठीक है। और पार्ट फोर में कौन सी क्या आता है, डीपीएसपी आती हैं। और पार्ट फोर ए में क्या आता है, Fundamental Duties. अब इसके पीछे बहुत सारे रीजंस होंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस पुट ऑन होंगे, तो उन क्वेश्चंस के भी मैं आपको जवाब देने वाला हूं कि भाई fundamental rights के बाद ही Fundamental Duties को क्यों नहीं रखा गया, ठीक है। ये आपके अंदर सवाल आया होगा जब मैंने पढ़ाई करी थी, जब मैं constitution पढ़ रहा था, जब मैं Polity पढ़ रहा था, तो मेरे अंदर भी ये सेम सवाल आया था कि fundamental rights और Fundamental Duties सेम साउंड करते हैं, फंडामेंटल, तो ये fundamental rights के बाद ही क्यों नहीं रखे गए। इसके पीछे भी एक कहानी है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
अब मैं आपको ये कह रहा था कि भाई बिफोर 19, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि जो Fundamental Duties है ना, ये 42nd amendment 1976 के बाद इस Fundamental Duties या इस जो चैप्टर है ये ऐड किया गया constitution में। तो अगर आप मेरे से ये पूछते हो कि 1976 से पहले, यानी कि जो constitution तो 1950 में आया, तो उस 26 साल में ये Fundamental Duties अगर ऐड नहीं थी तो क्या लोग अपने नैतिक जो कर्तव्य थे उनको फॉलो नहीं करते थे, उनको नहीं निभाते थे? तो हाँ गाइस, देखो क्या होता है, मैं कई बार क्या होता है, इसके पीछे क्या बात कहानी है कि मान लो स्वच्छ भारत अभियान, अपने मोदी जी ने ये जो मिशन चलाया स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है, इससे पहले भी भाई हमारा एक नैतिक कर्तव्य था कि हमारे, हम हमारे देश को साफ सुथरा रखें, ठीक है, नदियां गंदी ना करें, कचरा इधर उधर ना फेंकें, ये चीज़ हमारा कर्तव्य था। ये चीज़ हम अपने घर में भी करते थे और हमेशा की है, और आज भी हम अपने घर में झाड़ू लगाते हैं, पोछा लगाते हैं, सफाई रखते हैं, त्यौहार वगैरह आते हैं, ठीक है। लेकिन हम बाहर निकलते तो हम क्या करते थे, कचरा इधर उधर फेंक देते थे। लेकिन अभी भी, अभी भी मतलब इवन मोदी जी के द्वारा स्वच्छ भारत अभियान लाने के बाद भी लोग ऐसा करते हैं। लेकिन हाँ, मुझे इतना पता है, मैं, मैं भी ऐसा करता था, अगर मैं आपको सच बताऊं तो मैं भी ऐसा करता था, ठीक है, और कई बार मैं भी ऐसा कर देता हूं, क्योंकि मैं, मैं चाहता हूं कि मैं आपको वो बताऊं जो रियलिटी है। तो इसमें क्या होता है, स्वच्छ भारत अभियान मिशन अगर ऑन रिटन यानी इन constitution या फिर एक लॉ बनाकर ये चीज जब आई ना, तो अगर आज भी अगर आप कचरा जब इधर उधर फेंकते हो, सब आपको आप सबको पता है स्वच्छ भारत अभियान चल रहा है आज, ठीक है, लेकिन जब भी आप इधर उधर कचरा फेंकते हो तो आपके दिमाग में ना एक बार जरूर हिट होता है कि हमें ये कचरा इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए, ठीक है, एक बार तो हिट होता है। मतलब अगर मैं इसको थोड़ा सा इमोशनल या सेंटिमेंटल तरह से कनेक्ट करूं कि आपकी सोल जो है ना आपको जरूर बोलती है कि कचरा डस्टबिन में फेंक दो, इधर उधर मत फेंको, ठीक है। तो वो हमारा कर्तव्य बनता है कि भाई हम देश को साफ सुथरा रखें, ठीक है। तो 1976 से पहले की कहानी क्या थी कि लोग अपनी ड्यूटीज को फॉलो नहीं करते थे, ठीक है। तो इंदिरा गांधी, ये जो ये जो Fundamental Duties का जो चैप्टर है ये इंदिरा गांधी लेकर आई 1976 42nd amendment के थ्रू। और इसमें इंदिरा गांधी ने कहा कि चलो भाई देखो, जब constitution बना था ना, तो constitution बनाने वालों ने सोचा कि भाई ये जो बेसिक Fundamental Duties हैं ये हमारे देश का नागरिक अपने आप ही निभा लेगा, मतलब अपने आप ही इन ड्यूटीज को पूरा करेगा, इसको constitution में लिखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। इसलिए उस टाइम इन Fundamental Duties को नहीं लिखा गया। लेकिन उन 26 जो 1950 से 1976 तक, यानी उन जो 26 सालों में इस चीज को एनालाइज किया गया, बहुत ज्यादा गहराई से इस चीज को एनालाइज किया गया, रीड किया गया, लोगों की मेंटेलिटी को पकड़ा गया, तो इंदिरा गांधी ने इन दी एंड 1976 में 42nd amendment 1976 के थ्रू इस चीज को बोला कि भाई कई बार क्या होता है ना, चीजें लिखने से ज्यादा इंप्लीमेंट हो जाती हैं कि भाई ऐसे तो लोग अपनी ड्यूटीज फॉलो नहीं कर रहे हैं, अगर हो सकता है हम इस constitution में इस चीज को डाल दें तो हो सकता है कि भाई लोगों की मेंटेलिटी पे कुछ अफेक्ट पड़े, कुछ फर्क दिखे और वो इस चीज को फॉलो करें। ठीक है, तो ये कहानी थी बेसिकली। मैं आपको ये बताने जा रहा था कि लोगों को अपनी ड्यूटीज फॉलो करनी चाहिए और इस चैप्टर को इसलिए ऐड किया गया क्योंकि 1976 से पहले तो 0% कोई अपनी ड्यूटी फॉलो नहीं करता था, लेकिन 1976 के बाद हाँ ये है कि कुछ फर्क पड़ा। और अगर देखो, हालांकि ये है कि ये जो Fundamental Duties है ना, ये नॉन जस्टिएबल इन नेचर है। अगर आप ये ड्यूटीज फॉलो नहीं करोगे, अगर आपकी कोई शिकायत लगाता है तो ऐसा नहीं कि आप सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट चले जाओ उसकी शिकायत लगाने, या उसको सजा मिलेगी, उसको सुप्रीम कोर्ट जाना, सुप्रीम कोर्ट उसका केस वगैरह हो जाएगा, ऐसा फोर्सेबल नहीं है अगर आप ये ड्यूटीज फॉलो नहीं करते हो। ठीक है, लेकिन अगर आप जैसे आगे कुछ ड्यूटीज बताई गई, टोटल 11 ड्यूटीज हैं अपने Fundamental Duties चैप्टर में, तो अगर, लेकिन हाँ इसके पीछे ये कहानी कही गई है कि अगर आप ये ड्यूटीज फॉलो नहीं करते हो और वो जो, जो ड्यूटीज लिखी हैं उनको अगर आप वायलेट करते हो तो पार्लियामेंट जो बैठी है ना उसके पास इतनी पावर, अगर आपने कोई ऐसी ड्यूटी को फॉलो किया नहीं किया या वायलेट किया तो पार्लियामेंट फटाफट आप, आपकी गलती के ऊपर एक कानून बना देगी और आपको सजा दिला सकती है। ठीक है, तो पार्लियामेंट बैठी है आपको पनिश करने के लिए अगर आप ऐसी ड्यूटीज फॉलो नहीं करते हो। और वो कौन सी ड्यूटीज है, हम एक एक ड्यूटी के बारे में पढ़ेंगे और हमें ऐसी चीजें नहीं करनी चाहिए, ठीक है, या करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, वो सारी चीजें हम आगे पढ़ने वाले हैं। ठीक है, अब Fundamental Duties क्या है, Fundamental Duties काम क्या करती है? Fundamental Duties हमारे देश में एकता बनाकर रखती है, भाईचारा बनाकर रखती है, मतलब कुछ ऐसी ड्यूटीज हैं भाई ये देश में पीस बनाकर रखती है, शांति अमन बनाकर रखती है कि अगर आप ऐसी ड्यूटीज फॉलो करते हो या ये ड्यूटीज ये, ये काम अगर ऐसा नहीं करोगे और ऐसी ड्यूटी फॉलो करोगे तो हमारे देश में शांति बनी रहेगी, अमन बना रहेगा, सब लोग खुशहाल रहेंगे, सब चीज़ें बढ़िया तरीके से चलेंगी। ठीक है, जैसे कि मैं कुछ ऐसी Fundamental Duties बताऊं, देखो मैंने आपको बताया कि Fundamental Duties फोर्सेबल नहीं है, आपको कोई फोर्स नहीं करेगा कि ऐसा करो, लेकिन ये आपकी ड्यूटी बनती है कि आप अपने देश के साथ प्रेम भाव से रहो। जैसे कि अपने तिरंगे का सम्मान करना, आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा है, ठीक है, लेकिन आपको अपने देश के तिरंगे का सम्मान करना चाहिए। ठीक है, आपको नेशनल फ्लैग और क्या बोलते हैं, औरतों की इज्जत करनी चाहिए, लड़कियों की इज्जत करनी चाहिए। ठीक है, हमारे जैसे जनगण मन एंथम होता है, नेशनल एंथम होता है, तो हम वहां पर खड़े होकर उसका सम्मान करते हैं। ठीक है, हमारे एनवायरनमेंट को क्लीन रखना, नदियों को साफ रखना, है ना, प्लांट्स लगाना, ठीक है, पानी गंदा नहीं करना, तो ये सारी चीज़ें ऐसी जो ड्यूटीज़ हैं, या फिर अपने जो मॉन्यूमेंट्स हैं, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं, उनकी सुरक्षा करना, तो ये क्या है, ये Fundamental Duties. इनमें आपको कोई फोर्स नहीं करता ना, आपको कोई ये नहीं कहता कि मैं नेशनल एंथम चल रहा है आप खड़े हो जाओ, ये आप पर डिपेंड करता है। अगर आप अपने नेशनल एंथम का सम्मान करते हो तो आप खड़े होके, ठीक है, या फिर नेशनल फ्लैग है आप उसको सल्यूट करते हो 26 जनवरी 15 अगस्त को, तो ये आपकी, आपकी सोल है, आपकी आत्मा है, आप अपने देश से प्रेम करते हो इसलिए आप उस चीज़ को सल्यूट करते हो। आपको कोई सरकार या प्राइम मिनिस्टर या मोदी जी आकर आपसे ये नहीं कह रहे हैं चल सल्यूट कर, ऐसा जबरदस्ती हाथ पकड़ के सल्यूट नहीं करवाते हैं, तो आपको फोर्सेबल नहीं है, ठीक है, अगर आप सैल्यूट नहीं करोगे तो आपको सुप्रीम कोर्ट ले जाके आपके ऊपर केस नहीं करेगा, लेकिन यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने देश की या फिर आप अपने भाई बहनों की या फिर जो औरतें हैं, मम्मी पापा हैं, उन सबकी इज्जत करना ये आपका अधिकार है अपने देश में। ठीक है, हमारे जो कल्चर है उसकी रिस्पेक्ट करना हमारा, हमारी फंडामेंटल ड्यूटी बनती है। तो यही है Fundamental Duties कि भाई आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा, ये आप पर डिपेंड करता है कि आप अपने जो नैतिक कर्तव्य हैं आप उनको निभाते हो या नहीं निभाते हो, ये आप पर डिपेंड करता है। हालांकि कई ऐसे नैतिक कर्तव्य हैं जिनको आप वायलेट करोगे तो पार्लियामेंट कानून बनाकर आपको पनिश भी कर सकती है। और ये जो कंसेप्ट है Fundamental Duties का, ये कंसेप्ट हमने कहाँ से लिया है? रशिया से लिया है। और ये जो इंदिरा गांधी है ना, इंदिरा गांधी ने स्वर्ण सिंह कमेटी को ये Fundamental Duties पर काम करने को दिया था। ये कमेटी थी, इंदिरा गांधी ने इनसे कहा कि भाई आप अपनी एक कमेटी बनाओ और Fundamental Duties को इंप्लीमेंट करो, बहुत सोच समझ के एनालाइज करके इन चीज़ों को ये एक चैप्टर बना के और इस constitution में मैं ऐड करना है। तो अगर आपसे पूछा जा सकता है कि भाई Fundamental Duties किस कमेटी ने बनाई है, तो आप वहां पर स्वर्ण सिंह कमेटी बता सकते हो। ठीक है, अब ये सवाल जो आया था कि fundamental rights के बाद ही Fundamental Duties को क्यों नहीं रखा गया, या फिर अगर आप यहां पर ये देखो कि fundamental rights पार्ट थर्ड में है, डीपीएसपी पार्ट फोर में है और fundamental duties part four A में है, तो क्या ऐसा भी तो कर सकते थे कि fundamental rights पार्ट थर्ड में है, Fundamental Duties को पार्ट थर्ड ए में रख दे, तो फोर्थ ए में क्यों रखा, थर्ड ए में क्यों नहीं रखा? मतलब पार्ट फोर से पहले पार्ट थर्ड ए भी बना सकते थे। तो देखो मैंने आपको ये चीज बताई ना कि fundamental rights जो है पार्ट थर्ड में, डीपीएसपी पार्ट फोर में और fundamental duties part four A में। और fundamental rights मैंने आपको ये भी बताया था लास्ट वीडियो में, अगर आपने वो डीपीएसपी नहीं पढ़ा है तो आप जाकर एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा, डीपीएसपी बहुत ज्यादा मेजर रोल प्ले करती हैं। डीपीएसपी क्या है वो आपको पता होना चाहिए। तो मैंने वहां पर भी आपको डीपीएसपी और fundamental rights का कंपैरिजन बताया था कि fundamental rights जो हैं जस्टिएबल इन नेचर है और DPSP non justiciable in nature है। सेम उसी तरह से Fundamental Duties भी नॉन जस्टिएबल इन नेचर है। मैंने आपको बताया फोर्सेबल नहीं है, इसमें कोई सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट नहीं जा सकता आपके खिलाफ केस करने। ठीक है, इसमें आपको राइट, अगर आप फंडामेंटल ड्यूटी फॉलो नहीं करते तो कोई ऐसा नहीं है कि आप सुप्रीम कोर्ट आपके लिए कोई चला जाए। ठीक है, तो ये भी नॉन जस्टिएबल इन नेचर है। Fundamental rights में आप सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट जा सकते हो, लेकिन डीपीएसपी और Fundamental Duties में आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते हो, आपके पास पावर नहीं है। ठीक है, तो इसलिए fundamental rights के बाद डीपीएसपी और डीपीएसपी के बाद Fundamental Duties रखा गया, क्योंकि डीपीएसपी और Fundamental Duties दोनों नॉन जस्टिएबल इन नेचर हैं। समझ गए होगे, आई होप ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। अब बात करने वाले हैं कौन कौन सी ग्यारह Fundamental Duties है जिनको हम पढ़ लेते हैं और उसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो पहली चीज यहाँ पर यह बताई गई, पहली ड्यूटी है हमारी abide by the constitution and respects its ideal and institutions, the national flag and the national anthem. इसमें यह बताया गया है चाहे हमारा नेशनल एंथम हो, नेशनल फ्लैग हो, नेशनल सॉन्ग हो, ठीक है, या हमारे जो लॉज हैं, हमारा जो constitution है, उन सभी का सम्मान करना है, ठीक है, उन सब की रिस्पेक्ट करनी है। और ये हमारा अधिकार है, ये हमारी ड्यूटी है, हमारा कर्तव्य है कि हमारे नेशनल फ्लैग है, नेशनल या फिर जो फ्रीडम फाइटर्स वगैरह रहे हैं, उनके विचारधाराएं हैं, आइडियल्स हैं जो हमारे, ठीक है, महात्मा गांधी, जवाहरलाल, जो भी इस देश को आज़ाद करके गए हैं, उन सभी चीज़ों का, इंस्टीट्यूशंस या जो सरकारी चीज़ें भी हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, इन सभी चीज़ों का क्या करना है, हमें सम्मान करना है, रिस्पेक्ट करनी है, नेशनल फ्लैग हो, नेशनल एंथम, नेशनल सॉन्ग, जो भी। और अगर इन चीज़ों को कोई फॉलो नहीं करेगा तो पार्लियामेंट हैव राइट कि वो कानून बनाएगी और आपको पनिश करेगी, ठीक है। तो आपको हर एक चीज़ का सम्मान करना है, रिस्पेक्ट करनी है और उनके विचारधाराओं को भी, विचारधाराओं की भी सम्मान करना चाहिए, ठीक है। दूसरी ड्यूटी हमारी क्या है, cherish and follow the noble ideals that inspired the national struggle for freedom. मतलब इसमें भी बस यही बताया गया है कि भाई जो फ्रीडम के लिए, मतलब आज़ादी के लिए जिन लोगों ने अपने प्राण न्यौछावर किए हैं, जो लोग आज़ाद हुए हैं, जो लोग शहीद हुए हैं हमारे इस देश को आज़ाद कराने के लिए ब्रिटिशर्स के लिए, ठीक है, जो आइडियल्स थे उन सब के उस त्याग को, उन सब के उस सम्मान को, मतलब बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित, बहुत ज़्यादा सम्मान के साथ चीज़ों को समझना चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा चेरिश करना चाहिए। मतलब कहते हैं ना कि चेरिश का मतलब मैं आपको बताऊं यहाँ पर, चेरिश मतलब होता है एकदम खुले, एकदम बहुत ज़्यादा सम्मान के साथ, ठीक है। मतलब आप हिंदी वर्ड तो एग्जैक्ट मुझे नहीं समझ में आ रहा, बट आपको उन सभी चीज, उन सभी लोगों का जो फ्रीडम के लिए स्ट्रगल किया जिन्होंने, जो नोबल आइडियल्स थे, उन सभी की उन सभी की जो विचारधाराएं उनसे इंस्पायर होके उनके उस काम को, उन्होंने उस जो उस त्याग को, उस आज़ादी दिलाने के त्याग को उन्होंने किया है, उन सभी चीज़ों के करना है, हमें सम्मान करना है, हमें रिस्पेक्ट करनी है, ये हमारी ड्यूटी बनती है, ठीक है। और तीसरी ड्यूटी हमारी बनती है कि हमें कोई भी ऐसा काम नहीं करना है देश में जो कि इस देश की एकता, संप्रभुता और अखंडता, यानी कि सोवरेनिटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी, इन सब चीज़ों को वायलेट करे, वायलेट करे, ठीक है। मतलब एकता है, अब हमारे देश की क्या है पावर, एकता ही तो है कि हम सब लोग मिलजुल कर रहते हैं, तो हमें कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे आपस में लड़ाई दंगा क्रिएट हो, ठीक है, आपस में एक दूसरे से मतभेद हो, ठीक है, भाईचारा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम चारों हैं भाई भाई, ये कहानी आपने हमेशा स्कूल में सुनी होगी हमेशा, ठीक है। तो कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जिससे हम सब में भाईचारे में, हमारे कल्चर में, हमारी लैंग्वेज में, किसी भी चीज़ में भेदभाव आए, मेंटालिटी, मेंटल स्टेट में कोई भेदभाव आए, तो हमें इन सब चीज़ों को मेंटेन रखने के लिए हमें कोई भी ऐसा गलत काम नहीं करना, ये हमारी ड्यूटी बनती है। नेक्स्ट ड्यूटी आती है defend the country and render national service when called upon to do so.
Defend the country and render national service, यानी कि हमारे देश के लिए अगर कभी भी ज़रूरत पड़ती है तो हमें आगे जाकर देश के लिए खड़ा होना पड़ेगा। जैसे कि अगर ये रीसेंट एग्जांपल मैं आपको दूं तो देखो रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा है, ठीक है। रश-, यूक्रेन भले ही रशिया से बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, लेकिन वहाँ की पब्लिक क्या कर रही है, अपने देश, किसी और देश के आगे झुकने से पहले वो, वो झुकने की बजाय वो क्या कर रही है, वहाँ के बच्चे, बूढ़े, आदमी, औरत सब लोग ना कोशिश कर रहे हैं कि अपने देश के, देश के लिए प्राण न्यौछावर करने के लिए, अपने देश के लिए आगे खड़े होकर वेपन्स हाथ में लेकर फाइट कर रहे हैं रशिया के साथ। वो अलग बात है वो हारेंगे जीतेंगे, लेकिन वो अपने देश के लिए क्या कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं। उसी तरह से कि हमें अगर ज़रूरत पड़ेगी देश की सुरक्षा के लिए, देश को डिफेंड करने के लिए एनिमीज से, ठीक है, देश की सर्विस के लिए, तो हमें आगे जाकर खड़ा होना पड़ेगा। और इसका एक और एग्जाम्पल, कई बार क्या होता है कि हम, हम आर्मी में जाना चाहते हैं, ठीक है, हम डिफेंस में जाना चाहते हैं, लेकिन समहाउ हम नहीं जा पाते हैं, ठीक है। तो क्या है, ऐसा नहीं कि भाई आप अगर देश की सेवा करना चाहते हो, अगर आप सर्विस देना चाहते हो, इस कंट्री को सर्व करना चाहते हो, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ आप बॉर्डर पे जाके दुश्मनों को मार दो या मर जाओ, मतलब शहीद हो जाओ, ठीक है। तो ऐसा भी नहीं है, आप देश के अंदर भी रहकर उन लोगों बहुत सारे अच्छे काम कर सकते हो, जैसे कि यहाँ के औरतें बच्चियों को बता, बचा सकते हो, जैसे कि कई बार आप कुछ गलत काम होता देख रहे हो उनके अगेंस्ट, तो आप उनकी, उनको प्रोटेक्ट कर सकते हो। आप बहुत अच्छे अच्छे काम, देश को स्वस्थ, स्वस्थ, स्वच्छ रख सकते हो, ठीक है, पेड़ पौधे लगा सकते हो, ये भी देश की एक सेवा है। तो हमें ऐसे काम करने चाहिए। नेक्स्ट आता है फिफ्थ ड्यूटी हमारी, promote harmony and the spirit of common brotherhood amongst all the people of India, transcending religious, linguistic and regional और सेक्शनल डाइवर्सिटीज। इसमें कहा गया है कि हमें हर एक चीज़ का सम्मान करना चाहिए, जैसे कि भाईचारा, यानी कि किसी की भी लैंग्वेज का, किसी की भी कल्चर का, चाहे कोई भी धर्म हो, किसी भी रीजन से हो, ठीक है, किसी आदमी हो, औरत हो, कोई भी जेंडर हो, तो हमें हर किसी का सम्मान करना चाहिए, उसकी इज्जत को, उसकी इज्जत का सम्मान करना चाहिए, उसकी वैल्यू करनी चाहिए, ठीक है। कोई भी धर्म का हो, कोई भी लैंग्वेज बोलता हो, किसी भी रीजनल मतलब उससे हो, कोई भी सेक्शनल डाइवर्सिटी हो, चाहे काला गोरा हो, कैसा भी हो, हमें हर इंसान का, हर नागरिक का, इस देश में रहने वाले हर नागरिक, हर धर्म, हर भाषा, हर कल्चर, हर चीज़ का सम्मान करना है, ठीक है। तो फिफ्थ ड्यूटी ये है। सिक्स ड्यूटी आती है कि value the preserve and rich heritage of the country's composite culture. यहाँ पर वो मॉन्यूमेंट्स की बात करी गई, कल्चर की बात करी, हेरिटेज की बात करी गई, जो हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं, ताजमहल, लाल किला, चार मीनार, इन सब चीज़ों का। कई बार क्या होता है ना, हम घूमने जाते हैं ऐसी जगह पर, तो वहाँ चोरी छुपे वहाँ क्या लिखाते हैं कि भाई हम लेके आते हैं, आ, कुछ भी लिख देते हैं, जैसे कई बार लिख देते हैं ना, राहुल लव्स प्रिया, इस तरह से ना दिल विल बना के। तो हमें ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। या फिर हम, हम गुटखा वगैरह खाकर जाते हैं तो हम कहीं पर भी वहाँ ऐसे मॉन्यूमेंट्स के कोने वगैरह में थूक देते हैं, तो हमें ऐसी चीज़ें नहीं करनी है। हमें ऐसी रिच हेरिटेज जो है, पुराने हिस्टोरिकल चीज़ें हैं, ताजमहल, लाल किले, इन सब ऐसी बहुत प्रीशियस चीज़ों की सुरक्षा करनी चाहिए, उनको प्रोटेक्ट करके प्रिजर्व करके रखना चाहिए, उनकी वैल्यू करनी चाहिए।
ठीक है, सेवेंथ ड्यूटी आती है protect and improve the natural environment including forest, lakes, rivers and wild life. यानी कि हमें पेड़ पौधे लगाने चाहिए और जो पेड़ पौधे हैं या जो एनिमल्स हैं, जो फॉरेस्ट हैं, लेक्स हैं, रिवर्स हैं, इनको गंदा नहीं करना है। फॉरेस्ट वगैरह में जो जानवर हैं या जंगल हैं, पेड़ पौधे हैं, उनको भी बचा के रखना चाहिए। कोई काट रहा हो तो उनको रोकना चाहिए, ठीक है, ताकि देखो ये चीज़ें क्या है, हमारे देश हमें ऑक्सीजन देती है, हमारे जीने के लिए ज़रूरी है, लेकिन देश को भी ग्रोथ में लेकर आती हैं, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। अगर कोई ऐसी चीज़ें होते देख रहे हो तो आप उनको रोको, ये आपकी ड्यूटी बनती है। नेक्स्ट आता है एट्थ ड्यूटी हमारी है develop scientific temper, humanism and spirit of inquiry and reform. इसमें सिर्फ इतना बताया गया कि कोई भी, देखो हमें टेक्नोलॉजी को भी प्रोत्साहित करते रहना चाहिए, क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत ज़्यादा क्या कर रही है, देश को आगे ले जाने में, देश की तरक्की करने में बहुत ज़्यादा मददगार है। तो हमें साइंटिस्ट हो गया, उनकी नई नई टेक्नोलॉजी है, नई रिसर्च है, न्यू एक्सपेरिमेंट हैं, उन सब चीज़ों को भी मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहित करना चाहिए और नई चीज़ों को जानने के लिए हमेशा प्रोत्साहित रहना चाहिए खुद को भी, ठीक है। नई नई चीज़ें जानने में आपको पीछे नहीं रहना चाहिए, आपको आगे बढ़कर नई नई चीज़ों को, नई नई थ्योरीज को आपको सीखना चाहिए, समझना चाहिए। नेक्स्ट आती है नाइन्थ ड्यूटी हमारी जो है safeguard public property and to abjure violence. यानी कि सिंपल सी बात है, पब्लिक प्रॉपर्टी जैसे कि कई बार क्या होता है भाई, सरकार हमारे लिए हॉस्पिटल्स बना कर देती है, हमारे स्कूल्स बना कर देती है, है ना, उसमें कई बार बस स्टैंड बढ़िया बढ़िया बना के देती है, रेलवे स्टेशन बना कर देती है। तो हम क्या करते हैं, स्कूल्स वगैरह जो सरकारी होते हैं वहाँ पंखे लगा कर दिए सरकार ने, तो हम पंखे तोड़ देते हैं। तो हमें पब्लिक प्रॉपर्टी को भी बढ़िया से बचा कर रखना चाहिए और आपस में लड़ाई झगड़ा भी नहीं करना चाहिए, ठीक है। टेंथ ड्यूटी आती है हमारी strive towards excellence in all spheres of individual and collective activity so that the nation constantly rises to higher levels of endeavour and achievements. इसमें ये कहा गया है कि हमें हर एक इंडिविजुअल पर्सन को भी नई नई चीज़ों की तरफ मूव ऑन करते रहना चाहिए, नई नई चीज़ें सीखते रहना चाहिए, ठीक है, जिससे कि हमारा देश कॉन्स्टेंटली एक ऊंचाइयों तक राइज करेगा, ठीक है। नई नई चीज़ों से, नई नई एक्टिविटीज़ से खुद को बिजी रखना है। वही बात है जिस सिंपल जो मोदी जी ने कहा मेक इन इंडिया, मतलब हर एक इंसान को कुछ ना कुछ ऐसा, अगर वो पढ़ा लिखा है, अगर वो नई चीज़ अपनी अपनी फील्ड में नई नई चीज़ों की रिसर्च करता है, नए नए काम करता है, नए नए डेवलपमेंट करता है, तो वो क्या करेगा, वो मदद करेगा हमारे देश की ऊंचाइयों तक, मतलब इंटरनेशनल लेवल पर अपने देश को ऊंचाइयों तक ले जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट अपनी ड्यूटी है eleventh, provide opportunity for education to his child between the age of six to tenth years, six to fourteen years. अब यहाँ पर एक ट्विस्ट है, एक बात है कि फर्स्ट टू टेन जो ड्यूटीज़ हैं हमारी वो 42nd amendment के तहत आई हुई हैं और ये जो इलेवेंथ ड्यूटी है हमारी वो 86th amendment के थ्रू आई हुई है 2002, यानी कि जो right to opportunity for education यहाँ पर कहा गया 6 से 14 साल तक के बच्चों को पढ़ना चाहिए और कंपलसरी है, सरकार का भी ये काम बनता है और हम पेरेंट्स का, हम गार्जियंस का भी हक बनता है कि हमें हमारे बच्चों को एटलीस्ट 14 साल तक तो पढ़ाना चाहिए, ठीक है। ये हमारी ड्यूटी बनती है, हमारा वो है भाई पेरेंट्स का अधिकार है पर पेरेंट्स का फ़र्ज़ है कि अपने बच्चों को चौदह साल तक कम से कम पढ़ाना चाहिए, अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड करवानी चाहिए, ठीक है। और ये जो ड्यूटी ऐड करी गई है ये 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002 के तहत ऐड करी गई है, और जो फर्स्ट टू टेन ड्यूटीज़ हैं वो 42nd amendment 1976 के तहत ऐड करी गई हैं, ठीक है। तो यही था आज के हमारे इस वीडियो में, हमने Fundamental Duties के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और आपको अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो डेफिनेटली आपको पसंद आया है, और पसंद आया तो आप इस चैनल को एक subscribe और एक लाइक दे सकते हो, जिससे क्या आप मुझे भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो मुझे पता है आप लोग कर भी दोगे, इतना सपोर्ट तो आप अपने भाई को कर दोगे, ठीक है। तो इसी के साथ हमारे इस वीडियो का एंड होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद and bye bye, have a good day.